गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो कहिए कैसे हो आप सब, वेलकम बैक अगेन बेटा। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपके एक्सरसाइज 11.4 क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6। तो आते हैं आपके क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 आपका क्या कह रहा है, a path 1 metre wide is built along a border and inside the square park. Square के अंदर, this is your square park, और इसके अंदर एक पाथ बनाया गया है and the side of that square is given to be 30। तो ये कितना दिया हुआ है बेटा आपको 30, ये कितना दिया हुआ है 30, 30, 30, क्लियर। तो उसने क्या बोला, we have to find the area of that path. क्या निकालना है, इस पाथ का एरिया। क्या निकालना है, इस पाथ का एरिया। तो इस पाथ का एरिया कैसे निकलेगा, यहाँ पे बड़े वाले में से छोटे वाले स्क्वायर को क्या क्या कर दूं, एरिया को क्या कर दूं, माइनस, ये भी 1, ये भी 1, ठीक है। तो side of smaller square, side of smaller square कितनी हो जाएगी, 30 माइनस 2। कैसे, 1 यहाँ से माइनस 1 यहाँ से, तो कितनी माइनस हुई टोटल 2, तो कितना आ गया 28 मीटर। कितना आ गया 28 मीटर। तो अब मेरे को क्या निकालना है, एरिया ऑफ पाथ। तो एरिया ऑफ पाथ कैसे निकलेगा बेटा, area of path is equal to area of bigger minus area of smaller. Area क्या होता है बेटा स्क्वायर का, साइड इंटू साइड, और बड़े वाले की साइड कितनी दे रखी है 30, तो 30 into 30 minus area of smaller कितना होता है, स्मॉलर का भी वही स्क्वायर है, स्क्वायर का एरिया साइड इंटू साइड, उसकी साइड कितनी आई है 28, 28 इंटू 28, तो यहाँ से कितना आ गया 900। 28 को 28 से मल्टीप्लाई किया, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एंड सिक्स ट्वेंटी टू, टू एट जा सिक्सटीन, वन, टू टू जा फोर और वन फाइव, तो ये आपका 4, ये 8, ये आपका 7, कितना आ गया माइनस सेवन एटी फोर। कितना माइनस सेवन एटी फोर। टेन में से 4 गया 6, 9 में से 8 गया 1, यहाँ बच्चा 8, 8 में से 7 गया 1, तो कितने मीटर स्क्वायर आया पाथ का area 116। After that the cost of planting grass in the remaining portion, जो बचा हुआ पोर्शन है पाथ से अलग, उसमें क्या किया, घास उगाई इस वाले पोर्शन में। तो ये क्या है बेटा, एरिया ऑफ स्मॉलर सर्कल। और एरिया ऑफ स्मॉलर सर्कल कहाँ आया है, ये रहा आपका थ्री सेवन एटी फोर। तो कितना, क्या लिखोगे यहाँ पे, लिखना अलग से, area of smaller circle square, smaller square कितना होगा 28 into twenty eight, it mean seven eighty four metre square. मेरे को क्या निकालनी है, कॉस्ट। तो क्या लिखोगे, cost for 1 metre square is equal to 40। और मेरे को कॉस्ट कितने के लिए निकालनी है, इतने के लिए, तो cost for 784 metre square is equal to 784 into 40। तो 0 एज इट इज, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन, फोर एट ज़ा thirty two and one thirty three three, four seven ज़ा twenty eight, twenty eight and three thirty one, तो thirty one thousand three sixty rupees आपका क्या आ गया, कॉस्ट लगी बेटा टोटल ग्रास प्लांट कराने के लिए। Now move to our next question, question number 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 आपका क्या कह रहा है, ध्यान से देखना बेटा। टू क्रॉस रोड्स, दो क्रॉस रोड्स हैं, each of width 10 metre, cut at right angle through the centre of a rectangular park. एक रेक्टेंगुलर पार्क के अंदर दो ऐसे क्रॉस रोड बनाए हुए हैं जो एक दूसरे को 90 डिग्री पे क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं। जिसकी, अ, पार्क है उस पार्क की लेंथ आपको 700, ब्रेड्थ आपको 300 दी हुई है। Parallel to its side find the area of the road. पहला, पहली बात एरिया ऑफ रोड, तो पहले ही पार्ट कर लेते हैं। देखो ये आपका पार्क, पार्क में ऐसे दो रोड बनाए हैं जो एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है। इसकी जो लेंथ है वो है 700 मीटर और ये कितना है 300 मीटर, कितनी है 300 मीटर। तो ये 700 तो ये भी 700, ठीक है, ये 300 तो ये भी 300, ये समझ आ गया। और इनकी जो विड्थ है ये कितनी है 10 मीटर, ये 10 मीटर, ये भी 10 मीटर। अब ध्यान से देखो, ये रेक्टेंगल बन रहा है, ये रेक्टेंगल बन रहा है, ये आपके पास 700, ये आपके पास 300। दूसरी बात, ये वाली जो चीज़ है ये आपके पास क्या आ रही है, डबल, दो बार आ रही है। ये इस वाले एरिया में भी काउंट हो रही है, इस वाले में भी। मेरे को तो डबल तो नहीं चाहिए ना, सिंगल चाहिए। तो इस वाले में से इस वाले को क्या कर दूंगी, माइनस। ध्यान से देखो, ये भी 10 और ये भी 10, ये क्या बन रहा है आपका स्क्वायर, क्या बन रहा है स्क्वायर। अगर मैं इसको नाम दूं, अगर मैं इसको नाम दूं A B C D P Q R S और ये एक्स वाई जेड टी, ठीक है। तो मेरे को इसका एरिया निकालना है, तो क्या लिखोगे, area of road, area of path या रोड, पाथ लिखा है तो पाथ, रोड लिखा है तो रोड, ठीक है। क्या इस वाले स्क्वायर में, रेक्टेंगल में से इस वाले रेक्टेंगल को प्लस करके ये माइनस कर दूं, तो क्या लिखोगे, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, कौन से rectangle, A B C D, plus area of rectangle, कौन सा rectangle, P Q R S, और माइनस कर दूं एरिया ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर यानी कि एक्स वाई टी जेड, ठीक है। तो ध्यान से देखो बेटा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होगा, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। लेंथ कितनी है 700, ब्रेड्थ कितनी है 10, तो 700 इंटू 10 प्लस एरिया ऑफ इसका निकालूंगी तो वही लेंथ इंटू ब्रेड्थ, इसकी लेंथ कितनी है बेटा 300 और 10, तो 300 इंटू 10 और माइनस कर दूं क्या 10 इंटू 10, क्योंकि देखो ये भी 10 और ये भी 10, ठीक है। तो ये क्या बना 7000 प्लस 3000 माइनस 100, ये कितना बन गया 10,000 माइनस 10, तो देखो 100 0 0, ठीक है, तो टेन में से वन गया नाइन, यहाँ पे भी क्या बचा नाइन, तो कितना आ गया ninety nine hundred metre square. कितना आ गया यहाँ से ninety nine hundred metre square. अब देखो उसने क्या बोला, उसके बाद उसने क्या बोला, and also find the area of park excluding cross roads. मेरे को वो वाला एरिया भी निकालना है पार्क का जो इन रोड से अलग है। And give the answer in hectare. Hectare कैसे निकालोगे बेटा, one hectare is equal to ten thousand metre square. ठीक है, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर। तो हेक्टेयर में वैल्यू चाहिए तो उसको टेन थाउजेंड से क्या कर दूं, divide. This implies nine nine double zero by ten thousand. Zero से जीरो कैंसिल आउट, तो कितना आ गया जीरो पॉइंट नाइन नाइन हेक्टेयर। ठीक है, दूसरा, दूसरी बात उसने क्या बोली, एक्सक्लूडिंग, तो यानी कि पूरे रेक्टेंगल के एरिया में से जो ये पाथ आया है इसका एरिया क्या कर दूं, माइनस। तो यहां से देखो क्या लिखूंगी, area of remaining portion, area of remaining portion क्या आ जाएगा, area of rectangle minus area of roads. Area of rectangle कितना है बेटा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ कितनी गिवन है सेवन हंड्रेड, ब्रेड्थ कितनी गिवन है थ्री हंड्रेड, और उसमें से रोड्स का एरिया कितना है नाइन्टी नाइन हंड्रेड, क्या कर दो माइनस। तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, वन टू थ्री फोर, उसमें से नाइन्टी नाइन हंड्रेड क्या कर दो माइनस जीरो जीरो, टेन में से नाइन गया नाइन, टेन में से नाइन गया वन, नाइन में से नाइन गया जीरो, यहाँ क्या बचा जीरो, यहाँ पे आपका टू, तो कितना आ गया two double zero one double zero. और इसको किस में चेंज करना है, हेक्टेयर में। हेक्टेयर में चेंज करूंगी तो डिवाइड में टेन थाउजेंड, तो ये कैंसिल आउट, दो जीरो यहाँ, तो कितना twenty point zero one hectare is the area of remaining portion. इसका एरिया आ गया यहाँ से area of remaining portion. Clear.